संबंदों की राजदार है तमिलाडू का ये प्राचीन शहर निभव्य मंदिरों, स्थापत्य और सागर्टटों के लिए पेहदलों को प्रिय है द्रविण रास्तुकला की दुश्ट्री से ये शहर अग्रणी स्थान रखता है साथवी शतापदी में ये शहर पल्लव राजाओं की राजधानी रहा और इस दोरान चीन के साथ कई स्थरों पर संबंद ही थे दरसल इस शेत्र में काफी समय पहले चीन, पालस और रोम की प्राचीन सिक्के मिले थे इतिहاس कारों के मुताबिक ये इस बात के सबूत देते हैं कि यहां पर बंदरगाह के जरे इन देशों के साथ भ्यापार होता था माना जाता है कि छटी और साथवी शतापदी के दोरान चीनी श्रथालों काची पुरommाय इत्यास कारों का कहना है कि चीनी व्यापारी हुआंच यौंग ने यहां का दौरा किया जिसका स्वागत महिंद्र पल्लब ने किया ऐसा माना जाता है कि चीन के लोगों के लिए ये शहर काफी पहले से जाना पहचाना रहा और यहां व्यापार के लिए आते थे पल्لب्वंश का राज था और पल्लब्वंश के राजा नर सिंग दुदिये ने तब चीन के साल व्यापारिक संबंदों को बढ़ावा देने के लिए अपने दूतों को चीन भिजा था इसे के पास बसे काचिपुरम का भी चीन के साथ पुराना संबंद रहा है चीन और भारत की बीच व्यापार के अलावा आध्यात्मिक संबन्ध की रहे इतिहासकारों का मत है कि चीन में लंबा समय व्यतीत करने वाले बोधी धर्म का संबन्ध पल्लवों से था और तलवे की बोधी धर्म एक महान भारती बहुत विच्चू और विलक्षन योगी थे उन्होंने पान सवी इस्पी में चीन जाकर ध्यान संप्रदाय का प्रवर्तन और निर्मान किया उन्होंने अपनी चीनी आत्रा समुद्री मार्क से की पिचीन के दक्षनी समुद्री तटके केंचन बंदरगाह पर उत्रे पियम मोदी और चीनी राश्पती शी जिन पिंग के बीच अनौपचारिक बाच्चीत राश्थाने दिल्ली के इतर हो रही है इससे पहले भी पियम मोदी ने रिश्मेताओं के दौरों के दौरान अतुल्य भारत के दौर खोले है